नमस्कार दोस्तों, CMLC GS कलास में आपका स्वागत है दोस्तों, आज मैं आपको ये कोश्चन आप लोग को दिखता होगा ये बहुत आपके एकजाम के लिए महत्पुन है कानु निर्माता भीमरा अमवेदकर को भारत रत्म पुरुषकार कब मिला तो आप्शन A में उन्हें 54, आप्शन B में उन्हें 90 है आप्शन C में उन्हें 77 है और आप्शन D में उन्हें 91 यानि सबसे पहले समझेगा कि भारत रत्न पुर्षकार की सुरुवात कब हुई तो उने सच चौबन इसपी में अगर सुरुवात पूछे न तो भारत रत्न पुर्षकार की सुरुवात कब हुई तो याद रखेगा कब हुई उने सच चौबन इसपी में लेकि यहां ध्यान पूछ रहा है कानून निर्माता भीम राउं बेद करको भारत रत्न पुर्सकार कब मिला तो पहले ये और उस question से संबधी जो भी प्रस्ण बनता उसको पहले देख लेजे देखे सबसे पहले सालीम कब की सुरुवात कब हुई अगर सालीम कब की सुरुवात पूछे न तो उ अंतराजिये परिशत के अस्थापना कब हुई? तो उनेस्था 90 ISP में ध्यान देजिएगा, ठीक है, नाग का सफल परिच्छन कब हुआ? नाग का पूछेगा सफल परिच्छन कब हुआ? तो उनेस्था 90 ISP, दागो और भूल जाओ के नाम से जानते हैं, किसे नाग, नाग क् एंटी टैंक मिसल है, इसे दागो और भूल जाओ के नाम से जानते हैं, महबूब उलहक ने माना विकास सुचकांको जारी तयार किया था, कब? उनेस्था 90 ISP में ध्यान देजिएगा, बहुती महत्पुन कोश्चन है, ठीक है? और सिद्वी की अस्थापना कब हुई? तो अगर पूछे सिद्वी की अस्थापना पूछे ना, तो उनेस्था 90 ISP में, लेकि सिद्वी का मुख्यल है कहां है, नभाबू का सर लखनों में, ध्यान देजिएगा, महत्पुन कोश्चन है, नेलसन मंदेला को भारत रत उनेस्था 90 ISP में मिला, कब मिला? उनेस्था 90, द समझे, अब कोश्चन क्या कर, कानुन निर्माता, भीमरा अंबेदकर को भारत रत्न पूर्शकार कब मिला? तो इसका जवाब उनेस्था 90 ISP में, ध्यान देजिएगा, और कानुन निर्माता, यानि भारत के जो संबिधान का पिता किसे कहते, तो भीमरा अंबेदकर को भार दौक्टर भीमरा अंबेदकर को याद रखे, बहुत आपके एकजाम के लिए महत पूंता, वो सभी प्रस्ट मैंने बता दिया, तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आवे, तो आप लाइक कर देना और सेर भी कर देना, अगर आप चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब सब्सक्राइब कर लिजेगा, साथ में बेल आइकोन को भी दबा दीजेगा, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में,